Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे मुरादाबादी चिकन बिरयानी की रेसिपी। इसे मुरादाबादी चिकन पुलाव के नाम से भी जाना जाता है। इसकी रेसिपी बहुत ही आसान है और कम मेहनत में, कम समय में सिर्फ एक ही बर्तन में हम इसे बना सकते हैं। इसके लिए हमें ना ही सौंफ और धनिए की अलग से पोटली बनाकर तैयार करनी होती है और ना ही कोई अलग से यखनी बनानी पड़ती है, लेकिन फिर भी बहुत ही मज़े की बिरयानी बनकर तैयार होती है। तो चलिए शुरू करते हैं। मुरादाबादी चिकन बिरयानी बनाने के लिए सबसे पहले हम चिकन मैरिनेट करेंगे। तो हमने एक किलो चिकन लिया है और इसमें हम कुछ साबुत गरम मसाले डालेंगे, जैसे कि एक से डेढ़ इंच का दालचीनी का टुकड़ा, एक छोटा सा जायफल का टुकड़ा, दो बड़ी इलायची, एक जावत्री का फूल, दस छोटी इलायची, दस से बारह लौंग, दस से बारह काली मिर्च और एक tsp जीरा। और अब हम इसमें सौंफ का पाउडर डाल देंगे। तो हमने दो टेबलस्पून सौंफ को मिक्सी जार में दरदरा पीस लिया है और इसी के साथ हमने दो टेबलस्पून साबुत धनिया लिया और धनिए को भी हमने मिक्सी जार में दरदरा पीस लिया। और अब हम इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। तो हमने यहाँ पर दो tsp नमक डाला है और इसी के साथ हम इसमें डालेंगे अदरक लहसुन और छोटी हरी मिर्च का पेस्ट। तो हमने चार टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है और इसी के साथ हमने दो टेबलस्पून छोटी हरी मिर्च का पेस्ट लिया है। तो अदरक लहसुन के पेस्ट की क्वांटिटी यहाँ पर हम थोड़ी ज़्यादा ही रखेंगे। अगर आपको बिरयानी को थोड़ा ज़्यादा स्पाइसी रखना है तो आप हरी मिर्च के पेस्ट की क्वांटिटी थोड़ी सी बढ़ा दें। और इसी के साथ हम इसमें डालेंगे 250 ग्राम फ्रेश और गाढ़ा दही। तो बस इन्हीं इंग्रेडिएंट्स का इस्तेमाल करके आज हम इस मज़ेदार सी बिरयानी को बनाएंगे। और यकीन मानिए, जब आप इस बिरयानी को बनाएंगे तो इसकी खुशबू से आपका किचन तो क्या पूरा घर ही महक उठेगा। अब इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद इसे कवर कर देंगे और 10 से 12 मिनट के लिए मैरिनेट करेंगे। अगर आपके पास वक्त है तो आप इसे आधे से एक घंटे के लिए भी मैरिनेट कर सकते हैं। तो बिरयानी बनाने के लिए हमने एक मोटे तले का बर्तन लिया है और इसमें हम 200 ml तेल डाल देंगे। तेल के गरम होते ही हम इसमें डालेंगे प्याज। तो हमने दो मीडियम साइज़ की प्याज को स्लाइसिस में काट लिया है और प्याज को हम तेल में तब तक फ्राई करेंगे जब तक कि ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। जैसे कि मैंने आपको कहा कि इसे पुलाव और बिरयानी दोनों कहा जाता है। यहाँ तक की रेसिपी देखने के बाद आपको ये तो समझ में आ ही गया होगा कि इसे बनाने का तरीका बिरयानी और पुलाव दोनों से मिलता जुलता है।
प्याज का कलर गोल्डन ब्राउन होने तक हमने इसे फ्राई कर लिया और इस स्टेज पर हम इसमें दो तेज पत्ते डाल देंगे। तेज पत्ते आप चिकन को मैरिनेट करते वक्त भी डाल सकते हैं। और इसी के साथ हम इसमें डालेंगे मैरिनेट किया हुआ चिकन। और मैरिनेशन के बोल को खंगाल कर हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे। सिर्फ तीन से चार टेबलस्पून जितना ही पानी डालेंगे और अभी हमें गैस की फ्लेम को बिल्कुल हाई कर देना है और हाई फ्लेम पर हम चिकन को भून लेंगे। तो यहाँ पर हाई फ्लेम पर हमने चिकन को आठ से दस मिनट के लिए भून लिया है और हमने इसमें थोड़ा सा पानी डाला था क्योंकि हमने इसमें जो दही डाली है उसमें से भी अच्छा खासा पानी रिलीज़ होने लगा है और चिकन का पानी भी रिलीज़ होने लगा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि चिकन की भुनाई तो हो गई है लेकिन चिकन अभी तक गला नहीं है। तो अब हम इसे कवर कर देंगे और लो फ्लेम पर तब तक पकाएंगे जब तक कि ये सेवेंटी परसेंट तक कुक ना हो जाए। तो लो फ्लेम पर चिकन को पकते हुए पंद्रह मिनट हो गई है। बीच में हमने इसे चेक किया था और अभी हम इसे एक बार और चेक कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं कि चिकन को हमने पूरी तरह कुक नहीं किया, तो सिर्फ सेवेंटी परसेंट तक ही हम चिकन को गलाएंगे और अब हम इसे चावल के साथ पकाएंगे। और अब हम इसमें चावल के लिए पानी डाल देंगे। तो हम यहाँ पर एक किलो बासमती चावल का इस्तेमाल करने वाले हैं। तो एक किलो चावल के लिए हमने यहाँ पर डेढ़ लीटर पानी डाल दिया। और अब हम इसमें चावल के हिसाब से नमक डालेंगे क्योंकि चिकन को मैरिनेट करते वक्त हमने ऑलरेडी नमक डाला है। तो चावल के लिए हमने यहाँ पर दो tsp नमक डाल दिया और इसी के साथ हम इसमें डालेंगे हरी मिर्च। तो हमने दो बड़ी हरी मिर्चें ली और इसे हमने सेंटर में से काट लिया है। इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे और इस पानी में हाई फ्लेम पर एक उबाल आने देंगे। जैसे ही पानी में एक उबाल आने लगेगा तब हम इसमें डाल देंगे सोक किए हुए बासमती चावल। तो हमने एक किलो बासमती चावल को पानी से अच्छी तरह धोकर आधे घंटे के लिए भिगो दिया था। तो चावल को हमने पहले से भिगो कर रखा था, इसलिए हमने यहाँ पर पानी की क्वांटिटी भी थोड़ी सी कम ही रखी है। इसे अच्छे से मिला लेंगे और अभी हमें इस बिरयानी को कवर करके हाई फ्लेम पर तब तक पकाना है जब तक कि चावल का पानी सूखने ना लगे। आठ से दस मिनट तक हाई फ्लेम पर पकाने के बाद आप देखेंगे कि चावल का सारा पानी ड्राई हो गया है और बीच में हमने इसे एक बार चला लिया था और चावल की एक लेयर अच्छे से सेट कर दी। और अब हमें गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर देना है और अब हम बिरयानी को दम करने की तैयारी करेंगे। तो हमने यहाँ पर हाफ टेबलस्पून रेड फूड कलर डाल दिया है। आप अपनी पसंद के हिसाब से कोई सा भी फूड कलर डाल सकते हैं। इसी के साथ एक टेबलस्पून केवड़ा वाटर डालेंगे। आप यहाँ पर केवड़ा वाटर की जगह रोज़ वाटर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। और अब हम इसमें डालेंगे एक से डेढ़ टेबलस्पून देसी घी।
तो बिरयानी को दम करते वक्त आप नीचे तवा भी रख सकते हैं। हमने यहाँ पर मोटे तले का बर्तन लिया है, इसलिए हमने नीचे तवा नहीं रखा। अब हम इसे गार्निश करेंगे। तो गार्निशिंग के लिए हमें इसमें फ्राई की हुई प्याज डाल देनी है। आप यहाँ पर गार्निशिंग के लिए थोड़ा सा हरा धनिया भी डाल सकते हैं। और अब हम इसे कवर करके लो फ्लेम पर 20 से 25 मिनट के लिए दम कर लेंगे। तो हमने लो फ्लेम पर बिरयानी को 20 मिनट के लिए अच्छे से दम कर लिया है। बिरयानी हमारी बन चुकी है, लेकिन अभी हम इसे बिल्कुल भी नहीं चलाएंगे। तो अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे कवर करके 10 से 12 मिनट के लिए ऐसे ही रखेंगे और फिर सर्व कर लेंगे। ये देखिए कितनी बढ़िया हमारी मुरादाबादी चिकन बिरयानी बनकर तैयार हुई है। जब भी बिरयानी खाने का मन करे और कम मेहनत में और कम समय में आपको बिरयानी बनानी हो तो आप इस रेसिपी को ट्राई कर सकते हैं। आपको ये बहुत पसंद आने वाली है। आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और फ्रेंड्स और फैमिली में ज़रूर से शेयर कीजिएगा और कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। फिर मिलेंगे Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।